आज 26 जुलाई है और आज का दिन बहुत खास है, आज कारगिल विजय दिवस है, 21 साल पहले आज के ही दिन कारगिल के युद्ध में हमारी सेना ने भारत की जीत का जंडा फैराया था, साथियों कारगिल का युद्ध जिन परिस्तित्यों में हुआ था, वो भारत कभी नहीं भूल सकता, पाकिस्तान ने बड़े-बड़े मन्सुवे पाल कर भारत की भूमी हत्याने और अपने यहां चल रहे आंत्रिक कलह से द्यान भठकाने को लेकर दूसा हस किया था, भारत तब पाकिस्तान से अच्छे समन्तों के लिए प्रयास रब था, लेकिन कहा जाता है न, बैरू अकारन सब काहूं सोग, जो करहित अनहित ताहूं सोग, यानि दुस्ठ का स्वभाव ही होता है, हर किसी से बिना वजह दुश्मनी करना, ऐसे स्वभाव के लोग जो हित करता है, उसका भी नुकसान ही सोचते हैं, इसलिए भारत की मित्रता के जवाब में, पाकिस्तान द्वारा पीट में छुरा धौपने की कोशिश हुई थी, लेकिन उसके बाद भारत की वी सेना ने जो पराकरम दिखाया, भारत ने अपनी जो ताकत दिखाई, उसे पूरी दुनिया ने देखा, आप कल्पना कर सकते हैं, उंचे पहड़ों पर बैठा हुआ दुश्मन, और नीचे से लड़ रही हमारी सेना ये, हमारे वीर जवान, लेकिन जीत पहाड की उचाई की नहीं, भारत की सेनाओं के उचे होंसले और सच्ची विरता की हुई, साथियों उस समय मुझे भी करगिल जाने और हमारे जवानों की वीरता के दर्शन का सोभागे मिला, वो दिन मेरे जीवन के सबसे अनमोल ख्षणों में से एक है, मैं द देश भर में लोग कारगिल विजे को याद कर रहे हैं, सोचल मीडिया पर एक हैश्टेग करेजिन करगिल के साथ लोग अपने वीरों को नमन कर रहे हैं, जो शहीद हुए हैं, उन्हें स्रधांजली दे रहे हैं, मैं आज सभी देशवासियों की तरफ से हमारे इन वीर मानों के साथ साथ उन वीर माताओं को भी नमन करता हूं, जिन्होंने मा भारती के सच्चे सपुतों को जन्म दिया। मेरा देश के नवजवानों से आगरह है कि आज दिन भर कारगिल विजे से जुड़े हमारे जाबाजों की कहानिया वीर माताओं के त्याग के बारे में एक दूसरे को बताएं, शेयर करें, मैं साथ ही आपसे एक आगरह करता हूँ आज, एक वेबसाइट है www.galantryawards.gov.in आप उसको जरूर विजिट करें, वहां आपको हमारे वीर, पराक्रम योद्धाओं के बारे में, उनके पराक्रम के बारे में बहुत सारी जानकारिया प् अपने साथियों के साथ चर्चा करेंगे, उनके लिए भी प्रेणा का कारण बनेगी, अब जरूर इस वेबसाइट को विजिट कीजिए, और मैं तो कहूंगा बार-बार कीजिए, साथियों, कारगिल यूद्ध के समय, अटल जी ने लाल किले से जो कहा था, वो आज भी हम सभी के लिए बहुत प्रासंगीख है, अटल जी ने तब देश को गांधी जी के एक मंत्र की याद दिलाई थी, बात्मा गांधी का मंत्र था कि यदि किसी को कभी कोई दुविदा हो कि उसे क्या करना क्या न करना, तो उसे भारत के सबसे गरीब और असहाय व्यक्ति के बा है, उसे उस व्यक्ति की भलाई होगी या नहीं होगी, गांधी जी के इस विचार से आगे बढ़कर, अटल जी ने कहा था कि करगिल युद्ध ने हमें एक दूसरा मंत्र दिया है, ये मंत्र था, कोई महत्वपूर्ण निर्णे लेने से पहले, हम ये सोचें कि क्या हमारा ये कदम, उस सैनिक के सम्मान के अनुरूप है, जिसने उन दुर्गम पाहडियों में अपने प्राणों की आहूति दी थी, आईए, अटल जी की आवाज में ही, उनकी इस भावना को हम सुने, समझे, और समय की मांग है, कि उसे स्विकार करे, हम सभी को याद है कि गांधी जी ने हमें एक मंत्र दिया था, उन्होंने कहा था, कि जि कोई दिविदा हो, कि तुमें क्या करना है, तो तुम भारत के उस सबसे असहाय व्यक्ति के बारे में सोचो, और स्वेम से पूछो, कि क्या तुम जो करने जा रहे हैं, उस से उस वक् साथियों युद्ध की परिस्थिति में हम जो बात कहते हैं करते हैं उसका सीमा पर डटे साइनिक के मनोबल पर उसके परिवार के मनोबल पर बहुत गहरा असर पड़ता है ये बात हमें कभी भूलनी नहीं चाहिए और इसलिए हमारा आचार, हमारा वहवार, हमारी वानी, हमारे बयान, हमारी मर्यादा, हमारे लक्ष, सभी कसोटी में ये जरूर रहना चाहिए कि हम जो कर रहे हैं, कह रहे हैं, उससे सैनिकों का मनोबल बढ़े, उनका सम्मान बढ़ राष्ट्र सर्वोपरी का मंत्र लिए एकता के सुत्र में बंदे देश्वासी हमारे सैनिकों की ताकत को कई हजार गुना बढ़ा देते हैं हमारी यहां तो कहा गया ने संगे शक्ति कलो युगे कभी कभी हम इस बात को समझे बिना सोशल मीडिया पर ऐसी चीजों को बढ़ावा दे देते हैं जो हमारे देश का बहुत नुक्षान करती है कभी कभी जिग्यासावत फॉरवड करते रहते हैं पता है गलत है यह करते रहते हैं आजकल युद्ध केवल सिमाव पर ही नहीं लड़े जाते हैं देश में भी कई मोर्चों पर एक साथ लड़ा जाता है और हर एक देशवासी को उसमें अपनी भूमी का ताय करनी होती है हमें भी अपनी भूमी का देश की सीमा पर दूरगम परिस्तितियों में लड़ रहे सैनिकों को याद करते हुए ताय करनी होगी मेरे प्यारे देशवासीों पिछले कुछ महनों से पूरे देश ने एक जूठ होकर जिस तरह कोरोना से मुकाबला किया है उसने अनेक आशंकाओं को गलत साबित कर दिया है आज हमारे देश में रीकवरी रेट अन्य देशों के मुकाबले बहतर है साथ ही हमारे देश में कोरोना से मुर्त्य दर्भी दुनिया के जाधातर देशों से काफी कम है निश्टित रुप से एक भी व्यक्ति को खोना दुखत है लेकिन भारत अपने लाखों देशवाशों का जीवन बचाने में सफल भी रहा है लेकिन साथियों कोरोना का खत्रा टला नहीं है कई स्थानों पर यह तेजी से फैल रहा है हमें बहुत ही जादा सतर्क रहने की जरूरत है हमें ये ध्यान रखना है कि कोरोना अब भी उतना ही घातक है जितना शुरू में था इसलिए हमें पूरी सावधानी बरतनी है चहरे पर मास्क लगाना या गमचे का उप्योग करना दोगज की दुरी लगातार हाथ धोना कहीं पर भी थूंकना नहीं साव सफाई का पूरा ध्यान रखना यही हमारे हत्यार है जो हमें कोरोना से बचा सकते हैं कभी-कभी हमें मास्क से तकलीफ होती है और मन करता हैं कि चहरे पर से मास्क हटा दे बाचित करना शुरू करते हैं जब मास्क की जरूरत होती है जादा उसी समय मास्क हटा देते हैं ऐसे समय मैं आप से आगर करूँगा जब भी आपको मास्क के कारण परेशानी फिल होती हो मन करता हो उतार देना है तो पल भर के लिए उन डॉक्टर्स का स्मरण केजिए उन नर्सों का स्मरण केजिए हमारे उन कोरोना वारियर्स का स्मरण केजिए अब देखिए वो मास्क पहन करके गंटों तक लगातार हम सब के जीवन को बचाने के लिए जुटे रहते हैं आठ आठ दस दस गंटे तक मास पहने रखते हैं क्या उनको तकलिब नहीं होती होगी थोड़ा सा उनका स्मरण कीजिए आपको भी लगेगा कि हमें एक नागरिक के नाते इसमें जराबी क होता ही न बरतनी है न किसी को बरतने देनी है एक तरफ हमें करोना के खिलाब लड़ाई को पूरी सजगता और सतर्कता के साथ लड़ना है तो दूसरी और कठोर महनत से व्यवसाय, नोकरी, पढ़ाई, जो भी कर्तवे हम निभाते हैं उसमें गति लानी है उसको भी नई उ काल में तो हमारे ग्रामिन ख्षेत्रों ने पूरे देश को दिशा दिखाई है, गावों से स्थानिय नागरीकों के ग्राम पंचायतों के अनेक अच्छे प्रयास लगाता सामने आ रहे हैं, जम्मू में एक ग्राम, त्रेवा ग्राम पंचायत है, वहां की सरपंच हैं बलबीर कौर जी ने अपनी पंचायत में तीस बेड का एक कौरंटाइन सेंटर बनवाया, पंचायत आने वाले रास्तों पर पानी की भवस्ता की, लोगों को हाथ दोने में कोई दिक्कत ना हो, इसका इंतजाम करवाया, इतना ही नहीं, ये बलबीर कौर जी खुद अपने कंदे पर स्प्रे पंप टांक कर, वॉलेंटेर्स के साथ मिलकर, पूरी पंचायत में आसपार के छेतर में सैनिटाइजेशन का काम भी करती है, ऐसी ही एक और कश्मीरी महला सरपंच है, गांदरवल के चोंटली वार की जैतुना बेगम, जैतुना बेगम जी ने ताई किया कि उनकी पंचायत कोरोना के खिलाब जंग लड़ेगी और कमाय के लिए अउसर भी पैदा करेगी, उन्होंने पूरे इलाके में फ्री मास्क बाटे, फ्री राशन बाटा, साथ ही उन्होंने लोगों को फसलों के बीच और सेव के पौधे भी दिये, ताकि लोगों को खेती में बागवानी में दिक्कत ना आए है, साथियों कश्मीर से एक और प्रेयर घटना है, यहां अनंतनाग में मिन्सिपल प्रेसिडेंट है स्रीमान महमद इकबाल, उन्हें अपने इलाके में सैनिटाइजेशन के लिए स्प्रेयर की जरूत थी, उन्होंने जानकारी जुट तो पता चला कि मशीन दूसरे सहर से लानी पड़ेगी और किमत भी होगी 6 लाक रुपी है, तो स्रीमान इकबाल जी ने खुद ही प्रेयास करके अपने आप स्प्रेयर मशीन बना ली और वो भी केवल 50,000 रुपीय में, ऐसे कितने ही और उदारण हैं, पुरे देश में, कई प्रेयर घटनाएं रोज सामने आती हैं, ये सभी अभिनंदन के अधिकारी हैं, चुनोती आई, लेकिन लोगों ने उतनी ही ताकत से उसका सामना भी किया। मेरे पैरे देशवासियों, सही एप्रोच से, सकारात्मक एप्रोच से, हमेशा आपदा को अउसर में, विपत्ति को विकास में, बदलने में बहुत मदद मिलती हैं। अब ही हम कोरोना के समय भी देख रहे हैं, कि कैसे हमारे देश के युवाओं, महलाओं ने अपने टालेंट और स्कील के दम पर कुछ नए प्रयोक शुरू किया हैं। विहार में कई वुमेन सेल्फ हेल्फ गुरूप्स ने मदवनी पैंटिंग वाले मास बनाना शुरू किया हैं। अब इसी बांस से त्रिपुरा, मनिपूर, असम के कारिगरों ने हाई क्वालिटी की पानी की बौतल और टिफिन बॉक्स बनाना शुरू किया है। बांबू से आप अगर इनकी क्वालिटी देखेंगे तो भरोसा नहीं होगा कि बांस की बौतले भी इतनी शांदार हो सकती हैं। और फिर ये बौतले इको फ्रेंडली भी हैं। इन्हें जब बनाते हैं तो बांस को पहले नीम और दूसरे आउस्वदिय पौंदों के साथ उबाला जाता है। इसे इन में अउसवदिय गौंड भी आते हैं। छोटे छोटे स्थानिय प्रोडक्ट से कैसे बड़ी सफलता मिलती है। इसका एक उधारन जार्खन से भी मिलता है। जार्खन के विशुनपूर में इन दिनों तिस से जादा समू मिल करके लेमन ग्रास की खेती कर रहे हैं। लेमन ग्रास चार महिनों में तयार हो जाती है और उसका तेल बाजार में अच्छे दामों में बिकता है। इसकी आजकल काफी मांग भी है। मैं देश के दो इलाकों के बारे में भी बात करना चाहता हूँ। दोनों ही एक दूसरे से सेंकडो किलोमेटर दूर है और अपने अपने तरीके से भारत को आत्मनिर भर बनाने के लिए कुछ हट करके काम कर रहे हैं। एक है लदाक और दूसरा है कच्छ। लेह और लदाक का नाम सामने आते ही खुबसुरत वादियां और उचे उचे पहडों के द्रश्य हमारे सामने आ जाते हैं। ताजी हवा के जोके मसूस होने लगते हैं, वहीं कच्च का जिक्र होते ही रेगिस्तान, दूर दूर तक रेगिस्तान, कहीं पैड पौधा भी नजर ना आए, इस सब हमारे सामने आ जाता है, लदाक में एक विशिष्ट फल होता है, जिसका नाम चूली या एप्रिकोट यान मौसम की मार जैसे अनेक चुनवतियों से ये जूचता रहता है, इसकी कम से कम बरबादी हो, इसके लिए आजकाल एक नए इनोविशन का इस्तिमाल सुरू हुआ है, एक डूएल सिस्टिम है, जिसका नाम है सोलार एप्रिकोट ड्रायर एंड स्पेस हीटर, ये खुबानी और दूसरे अन्य फलों एवं सब्जियों को जरूरत के अनुसार सुखा सकता है, और वो भी हाईजिनिक तरीके से, पहले जब खुबानी को खेतों के पास सुखाते थे, तो इससे बरबादी तो होती ही थी, साथ ही दूल और बारिस के पानी की वजह से फलों की क्वालिट बहुत से लोग जब सुनते हैं तो ना असर होता है कच और ड्रेगन फूर्ट्स, लेकिन महां आज कई किसान इस कार्य में जूटे हैं, फल की गुणवत्ता और कम जमिन में ज़्यादा उत्पात को लेकर काफी इनोविशन की जा रहे हैं, मुझे बताया गया है कि ड्रेग कि देश को ड्रेगन फूर्ट्स का आयात न करना पड़े हैं, यही तो आत्म दिरभरता की बात है, साथियों, जब हम कुछ नया करने का सोचते हैं, इनोवेटिव सोते हैं, तो ऐसे काम भी संभव हो जाते हैं, जिन की आम तोर पर कोई कलपना नहीं करता हैं, जैसे कि बिह आर के कुछ युवाओं को ही लीजिए, पहले सामान नोकरी करते थे, एक दिन उन्होंने ताय किया कि वो मोती यहने पल्स की खेती करेंगे, उनके एक शेत्र में लोगों के इस बारे में बहुत पता नहीं था, लेकिन इन लोगों ने पहले सारी जानकारी जुटाई, प्रफरपूर, बेगु सराय और पटना में, अन्य राज्यों से लोटे प्रवासी मद्दूरों को इसकी ट्रेनी देनी भी शुरू कर दी है, कितने ही लोगों के लिए इससे आत्म निर्भरता के रास्ते खुल गए हैं, साथियों, अभी कुछ दिन बाद रक्षा बंधन क पावन परव आ रहा है, मैं इन दिनों देख रहा हूँ कि कई लोग और संस्ताएं इस बार रक्षा बंधन को अलग तरीके से मनाने का अभियान चला रहे हैं, कई लोग इसे वोकल फोर लोकल से भी जोड रहे हैं, और बात भी सही है, हमारे परव, हमारे समाज के हैं, हमार सभी देश वाईशों को रक्षा बंधन की बहुत बहुत शुब कामना है, साथियों, साथ अगस को नेशनल हैंडूम डे हैं, भारत का हैंडूम, हमारे हैंडिक्राप अपने आप में सैंक्रों वरसों का गरों में इत्यास समेटे हुए हैं, हम सभी का प्रयास होना चाहिए कि न सिर्फ भारत की हैंडूम और हैंडिक्राप का जादा से जादा उपयोग करें, बलकि इसके बारे में हमें जादा से जादा लोगों को बताना भी चाहिए, भारत का हैंडूम और हैंडिक्राप कितना रीच है, इसमें कितनी विवीदता है, कि दुनिया जीतना जादा उतना ही हमारे लोकल कारिगरों और बुनगरों को लाप होगा। साथियों, विशेशकर मेरे युवा साथियों, हमारा देश बदल रहा है। कैसे बदल रहा है। कितनी तेजी से बदल रहा है। कैसे कैसे क्षेत्रों में बदल रहा है। एक सकारात्मक सोच के साथ अगर निगार डाले तो हम खुद अचंबित रह जाएंगे। एक समय था जब खेल कुद से लेकर के अन्य सेक्टर्स में अधिकतर लोग या तो बड़े-बड़े शहरों से होते थे या बड़े-बड़े परिवार से या फिर नामी, गरामी, स्कूल यार कॉलेज से होते थे अब देश बदल रहा है गावों से, छोटे सहरों से, सामान्य हमारे युवां आगे आ रहे हैं, सफलता के नए सिखर चुम रहे हैं, ये लोग संकटों के बीच भी नए नए सपने संजोते हुए आगे बढ़ रहे हैं कुछ ऐसा ही हमें अभी हाली में जो बॉर्ड एक्जाम्स के रिजल्ट आये, उसमें भी दिखता है आज मन की बात में हम कुछ ऐसे ही प्रतिवाशाली बेटे बेटियों से बात करते हैं ऐसी ही एक प्रतिवासाली बेटी है कृतिका नांदल कृतिका जी हरियाना में पानी पत्से हैं हलो कृतिका जी नमस्ते नमस्ते सर इतने अच्छे परणाम के लिए आपको बहुत बहुत बधाई धन्यवाद सर और आपको तो इन दिनों टेलीफोन लेते लेते भी आप ठक गई होगी इतने सारे लोगों के फोन आते होंगे जी सर और जो लोग बधाई देते हैं वो भी गर्म मैसूस करते होंगे कि वो आपको जानते हैं आपको कैसा लग रहा है अचा ये बताईए कि आपके सबसे बड़ी प्रेरना कौन है वाँ अचा आप मम्मे से क्या सीख रही है उन्होंने अपनी जिंदगी में इतनी मुश्किले देखे फिर भी वो इतनी बोल्ड और इतनी स्ट्रोंग है उन्हें देख देख के इतनी प्रेरना मिलते कि मैं भी उनी की तरह बनूँ मा कितने पड़ी लिखी है सब बीए किये उन्होंने बीए किया हुआ है जी सर तो मा आपको सिखाती भी होगी जी सर सिखाती है दुनियादारी के बारे में हर बात बताती है डारती भी होगी? जी सर, डारती भी है आच्छा पेटा, आप आगे क्या करना चाहती है? सर, हम डॉक्टर बनना चाहते हैं अलो वा? देखिए, डॉक्टर बनना आसान काम नहीं है जी सर डिक्री तो प्राप्त कर लेगी क्योंकि आप बड़ी तेज़स भी हो बेटा लेकिन डॉक्टर का जीवन जो है वो समाज के लिए बहुत समर्पीत होता है जी सर उसको कभी रात को चैन से सो भी नहीं सकता है कभी भी प्रेशन का फोन आजाता है एस्पताल से फोन आजाता है उसको दोड़ना पड़ता है प् डॉक्टर के सामने भी बहुत बड़ा संकत रहता है जी सर अजा कृतिका भर्याना तो खेल कुद में पुरे हिंदुस्तान के लिए हमेशा ही प्रेणा देने वाला प्रोथसान देने वारा राज्य रहा है जी सर तो आप भी तो कुछ खेल कुद में भाग लेती है क्या कु अच्छा आपके उचाई कितनी है ज्यादा है उचाई नहीं सर पांच दो की है अच्छा तो फिर तुमारे खेल में पसंद करते हैं सर वो तो बस पैशन है खेल लेते हैं अच्छा चलिए कृतिका जी आपके माता जी को मेरी तरफ से प्रणाम कहिए उन्होंने आपको इस योग्य बनाया आपके जीवन को बनाया आपके माता जी को प्रणाम और आपको बहुत-बहुत-बहुत-बहुत शुप कामना है धन्य बाद सर आइए अब हम चलते हैं केरला अरना कुलंग केरला के नवी जवान से बाग करेंगे आलो है जशार नमस्कार शो विनायक कmberatuels मुझशंग थैस्टार्फ ये शावज रूस ये जोष्यू डिली अच्छंग ये बाद्मिंटि अप्रूश्या ड्रू। विट ये अबरबिये हैं वेस्ट्छलो उट्रूट डिर इंट जा यूट वट गड़ी पार्टिटेट and we get the opportunity to participate outside from the school itself. How many states you have visited? I have visited only Kerala and Tamil Nadu. Only Kerala and Tamil Nadu. Yes. So would you like to visit Delhi? Yes sir, now I am applying to Delhi University for my higher studies. Wow, so you are coming to Delhi? Yes sir. Tell me, do you have any message for fellow students who will give board exams in future? Hard work and proper time utilization. So it is a perfect time management. Yes sir. So Vinayak, I would love to know your hobbies. First of all, badminton. And then rearing. So are you active on social media? No, we are not allowed to use any electronic items or gadgets in the school. So you are lucky. Yes sir. Well Vinayak, congratulations again and wish you all the best. Thank you sir. Thank you sir. अश्याइ, आपने जो चाहा था, वही रिजल मिला कि कुछ कम आया? No, जो चाहा तो वहीं मिला. मेले पैरेंट्स भी बहुत खुश हैं. वा. अच्छाँ, परिवार में और भाई भी भी बहुत इतने ही तेज़ेस भी हैं कि घर में आप ही हैं जो इतने तेजस भी हैं सिर्फ मैं ही हूँ मेरा भाई वो थोड़ा सा इतने सरार सी है मुझे लेकर बहुत खुश रहता है अच्छा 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 आप पड़ रहे थे तो उस्मान आपका पसंदिदा विशे क्या था मैथमेटिक्स अरे वा तो मैथमेटिक में क्या रूची रहती थी कैसे हुआ किस टीचर ने आपको प्रेदी किया हमारे एक सब्जेक्ट टीचर रजस्टर उन्होंने मुझे प्रेंड़ा दी और वह बहुत अच्छा पड़ाते हैं और मैथमेटिक्स सुदूर से ही मेरा अच क्लासेश चलते हैं कभी ट्राइ किया है इसका ने अभी ने किया आप देखिए बहुत सारे आपके दोस्तों को लगेगा जैसे आप जादूगर है क्योंकि कॉम्प्यूटर की स्पीड से आप गिंती कर सकते हैं वेदिक मैथमेटिक की बहुत सरल टेक्निक्स हैं और आजकल वो ऑनलाइन पर भी अवेलेबल होते हैं क्योंकि आपके मैथमेटिक में इंट्रेस्ट है तो बहुत सी नहीं नहीं चीजे भी आप दे सकते हैं जी सर अच्छा उस्मान आप खाली समय में क्या करते हैं सर कुछ न कुछ लिखता रहता हूं मैं मुझे लिखने में बहुत इंट्रेस्ट आता है अरे वाँ मतला बाब मैथमेटिक में रूची लेते हैं लिट्रेचर में भी रूची लेते हैं क्या लिखते हैं कभीता हैं लिखते हैं कुछ भी करंट अफेर से रिलेटेट कोई भी टॉपिक को हो उससे लिखता रहता हूं नहीं जानकारिया मिलती रहती हैं जैसे जी एस्टी चला था और हमारे नौट बंदी सब चीज अरे वाँ कॉलेज की पढ़ाई करने के लिए आई आई टी से बैचलर डिग्री लूँ और उस्ते बाद सिविल सर्विसेज में जाओं और एक आई एस कुन अरे वाँ अच्छा आप टेक्नलोजी में भी रूचि लेते हैं येस इसलिए मैंने आई टी किया है फर्स्ट टाइम बैस था आई टी का अच्छा चलिए उश् प्रकार से अफसर दिया आपका होस्ला बुलंद किया और ये मुझे अच्छा लगा कि आप पढ़ाई के साथ साथ करन्ट इश्यूस पर अध्यान भी करते हैं और लिखते भी हैं देखिए लिखने का फायदा ये होता कि आपके विचार में शार्पने साथी है बहुत बहुत बदाई मेरी तरफ से थैंक ये चलिए फिर एकदम से नीचे साथ में चले जाते हैं तमिलाडू नामकल से बेटी कनिगा से बात करेंगे और कनिगा की बात बहुत ही इंस्पिरेशनल है Kanika ji, one kum, one kum sir, how are you? fine sir, first of all I would like to congratulate you for your great success, thank you sir, when I hear of Намakkal, I think of the Ajnayar temple, yes sir, now I will also remember my interaction with you, yes sir, so congratulations again, thank you sir, you would have worked very hard for exams, How was your experience while preparing? I was working hard from the start, so I didn't expect this result, but I have written well, so I will get a good result. What were your expectations? 485 or 486, like that I thought, sir. And now? 490. So what is the reaction of your family members and your teachers? They were so happy and they were so proud, sir. Which one is your favorite subject? Mathematics. Oh, and what are your future plans? I am going to become a doctor, if possible, in AFMC, sir. And your family members are also in a medical profession or somewhere else? Oh, sir, my father is a driver, but my sister is studying MBBS, sir. Aroha. So first of all, I will do the pranam to your father, who is taking lot of care of your sister and yourself. It's a great service he is doing. Yes, sir. And it's an inspiration for all. Yes, sir. So my congratulations to you, your sister and your father and your family. Thank you, sir. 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 झाल झाल